Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31Tech में। तो फ्रेंड्स, मुझे काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट करके एक क्वेश्चन पूछा है कि सर हम एक फ़ोन नंबर से, एक मोबाइल नंबर से कितने youtube channel को verify kar sakte हैं, कितने youtube channel bana sakte हैं। और कुछ लोगों ने ये भी क्वेश्चन किया है कि सर जब भी मैं अपना youtube channel अपने मोबाइल नंबर से verify कराने जाता हूँ तो मेरा जो वेरिफिकेशन है वो फेल हो जाता है और वहाँ पर एक एरर आती है जिसमें लिखा होता है कि this mobile number is already exist. तो फ्रेंड्स, अगर आपको भी इस तरीके की प्रॉब्लम अपने चैनल पे देखने को मिल रही है और आप भी इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढ रहे हैं तो फ्रेंड्स आज की इस video में मैं आपकी इसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करने वाला हूं और आपको बताने वाला हूं कि आप अपने एक मोबाइल नंबर से, एक फ़ोन नंबर से कितने youtube channel को verify करवा सकते हैं, कितने youtube channel bana sakte हैं। video छोटी सी है पर बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव है, इसलिए video को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। video को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर विजिट किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई video की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस video को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आपको अपने youtube channel को मोबाइल नंबर से verify करवाने की ज़रूरत क्यों पड़ती है। अगर आप अपने youtube channel को अपने मोबाइल नंबर से verify नहीं करेंगे तो आपको काफ़ी सारे फीचर्स जो हैं वो नहीं मिलते हैं। वो कौन-कौन से फीचर हैं वो भी मैं आपको बता देता हूं। अगर आप अपने youtube channel को मोबाइल नंबर से verify नहीं करते तो आप सबसे पहले तो 15 मिनट से ज़्यादा की कोई भी video अपलोड नहीं कर पाएंगे। दूसरा, आप कोई भी कस्टम थंबनेल उसमें ऐड नहीं कर पाएंगे। तीसरा, आप लाइव स्ट्रीम नहीं कर सकते। और चौथा, अपील कंटेंट आईडी क्लेम, मतलब अगर आप कोई म्यूज़िक क्रिएटर हैं तो आप कंटेंट आईडी क्लेम भी नहीं कर पाएंगे। तो ये सारे फीचर्स से आप दूर हो जाते हैं, ये सारे फीचर आपको नहीं मिलते हैं अगर आप अपना फ़ोन नंबर से अपने youtube channel को verify नहीं करते हैं। तो अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि मान जिस जीमेल आईडी से आपने अपना youtube channel बनाया है उस जीमेल आईडी से आप कितने youtube channel bana sakte हैं वो भी मैं आपको बता देता हूं। एक जीमेल आईडी से आप 100 youtube channel bana sakte हैं अप टू 100 तक। मतलब एक जीमेल आईडी से आप मल्टीपल चैनल क्रिएट कर सकते हैं और वहाँ पे स्विच करके दूसरे चैनल में जा सकते हैं। अब बात करते हैं कि एक फ़ोन नंबर से आप कितने youtube channel verify kar sakte हैं या आप कितने youtube channel bana sakte हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, एक फ़ोन नंबर से आप एक साल के अंदर दो youtube channel को ही verify करवा सकते हैं। फिर अगले साल आप दो verify करवा सकते हैं। ऐसे आप एक साल के अंदर दो youtube channel एक मोबाइल नंबर से verify करवा सकते हैं। अगर आप एक साल में ही दो से ज़्यादा youtube channel को verify करवाने जाएंगे, मान लीजिए आप तीसरे youtube channel को भी उसी मोबाइल नंबर से verify करवाने जाएंगे तो वो verify नहीं होगा और आपको यही एरर आएगी कि this mobile number is already exist. तो मैंने आपको सारा कुछ इस video में बता दिया है डिटेल में। तो अगर आपको फिर भी video से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको video अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.